दोस्तों, आज का वीडियो है चार फीट की फाइबर की छतरी का फोकल पॉइंट का। तो ये मेरे पास चार फीट की दोनों छतरियाँ है और कंप्लीट इसका मैं फोकल पॉइंट के बारे में आपको बताऊंगा। ये मेरी दोनों के दोनों छतरियाँ ओरिजिनल स्टैंड और ओरिजिनल फोकल के साथ आई है और दोनों का ही मैं आपको एग्जैक्ट जो है लंबाई चौड़ाई सब कुछ बताऊंगा और क्या इसका फोकल पॉइंट है सब कुछ बताऊंगा। तो ये भी मेरा ओरिजिनल स्टैंड और ओरिजिनल फोकल के साथ है और ये वाली छतरी भी इसका बैक साइड का स्टैंड थोड़ा सा अलग है बट ओरिजिनल है। तो ये अभी अभी मैं नहीं लेके आया हूँ। तो दोनों ही छतरियों का मैं आपको ओरिजिनल जो है लंबाई चौड़ाई और इसका क्या है फोकल वो सारा आपको डिटेल में बताऊंगा। तो दोस्तों, अगर आपके पास ये आप ओरिजिनल छतरी कहीं से लेके आए हो ओरिजिनल फोकल के साथ, तो आपको क्या चाहिए वो मैं बताता हूँ। इस टाइप की एक पत्ती चाहिए पहले तो, इस टाइप की पत्ती बनवा लेना, ये थी इस टाइप की, ठीक है। और ये बीच में से इसको मोड़ लेना। जिनके पास ओरिजिनल फोकल के साथ आया उनके लिए बता रहा हूँ, ठीक है। इस टाइप की बना लो। ये क्या है, पीछे भी सरक जाती है और आगे भी हो जाती है और ये ऊपर नीचे भी यहाँ से आपका जो है एल एन बी का होल्डर सरक जाएगा, ठीक। और ये एल एन बी होल्डर आप हेवी वाला ले लेना, वो दस रुपये वाला मत लेना। ये थोड़ा सा हेवी होता है, मजबूत होता है, ज़्यादा नट भी कसोगे पाना तो टूटेगा नहीं। और ये पत्ती इसको यहाँ पे ऐसा लगा के मैंने मोड़ लिया है, ठीक है। तो आप भी कुछ ऐसा कर सकते हो। अब सबसे पहले इसकी मैं चौड़ाई बता देता हूँ छतरी की कि कितनी हो रही है इसकी चौड़ाई। और दोनों ही मेरी छतरियाँ सेम साइज की है, तो मैं इस नई वाली छतरी का बताता हूँ आपको। तो ये लगभग चार फीट की है, 120 सेंटीमीटर से थोड़ा सा तीन, एक दो तीन पॉइंट और आगे, ठीक है, जो चार फीट लिखा हो। बाकी आप लोग सब समझदार हो, आपको कुछ समझाने की ज़रूरत नहीं। आप ये मेज़रमेंट टेप की नाप में आपको एकदम डिटेल में मैं दिखा देता हूँ, आप उसको देख के अंदाज़ा लगा लो, ठीक है। तो ये चौड़ाई में लगभग जहाँ पे ये मेज़रमेंट टेप में चार फीट लिखा हुआ आता है वहाँ तक है, ठीक है, 120 सेंटीमीटर से थोड़ा सा आगे तक, ठीक है। अब मैं आपको इसकी ऊंचाई बता देता हूँ। चौड़ाई तो बता दी है मैंने, अब इसकी ऊंचाई या लंबाई बोल लो जो भी, तो नीचे से ये ऊपर तक का मैं आपको बता देता हूँ कि कितना इसका मतलब मेज़रमेंट कितना आ रहा है। तो ये है दोस्तों लगभग 130 सेंटीमीटर, 130 से कुछ एक पॉइंट ऊपर होगा, 130 है लगभग। और यहाँ पे नीचे जो एल एन बी का डंडा होता है वहाँ पर मैंने इसको इंच टेप को फंसाया हुआ है, ठीक है, वहाँ से मैं नाप के आपको बता रहा हूँ। और दोस्तों माफ़ी चाहूँगा, हमारा कैमरामैन जो है छोटा सा बच्चा है, कोई दूसरा कोई मिला नहीं मुझे रिकॉर्डिंग करवाने के लिए।
और ये बीच में सेंटर पॉइंट होता है और ये चार या होल टाइप रहते हैं। तो ये सेंटर पॉइंट जो है यहाँ से मैं आपको एल एन बी तक की दूरी बता देता हूँ। ये है इसका सेंटर पॉइंट छतरी का। और यहाँ पे मैं इसको रख के एल एन बी के ऊपर तक की जो है लंबाई बता देता हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, थोड़ा सा कैमरामैन एक्सपीरियंस वाला नहीं है, इसलिए आपको थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है। अगर मैं रिकॉर्डिंग करता तो अलग बात थी, मोबाइल मैंने किसी और को दिया हुआ है। और ये इकतालीस, बयालीस और तिरतालीस इंच यहाँ ये एल एन बी के ऊपर आ रहा है। बाकी आप समझदार हो, आपको कहाँ पे आपका एल एन बी होल्डर रखना है, कहाँ पे एल एन बी का मुंह आना चाहिए, आप ये देख के अंदाज़ा लगा सकते हो। इकतालीस, बयालीस और तिरतालीस इंच, ये तीन जो मैंने बताई है आपको दूरियाँ, यहाँ आप कहीं पे भी आप लगा दो और आगे पीछे करके एडजस्ट कर लेना, ठीक है। उसके बाद मैं आपको ऊपर से भी बता देता हूँ, छतरी में एक गोल गोल डॉट यानी कि होल का निशान होता है, वहाँ से मैं आपको दूरी बता देता हूँ। तो ये है दोस्तों लगभग बावन, तिरपन और चौपन इंच, ठीक है। एल एन बी के ऊपर बावन, तिरपन और चौपन इंच की जो है रेखा गुजर रही है। और इंच टेप दोस्तों मैंने ऊपर वहाँ पे लगाया जहाँ पे छतरी में जो गोल गोल छोटा सा होल का निशान होता है, वहाँ पे मैंने टच किया हुआ है, ठीक है। ये यहाँ पे गोल गोल होल का निशान होता है। और अब साइड के जो आर्म है वहाँ से इसकी मैं दूरी बता देता हूँ। तो इधर से ये आपको दिख रहा होगा दोस्तों, यहाँ पे मैंने बस उसको गोल गोल जो होल होता है निशान वहाँ पे टच किया हुआ है। लगभग ये दोस्तों आपको क्लियर नहीं दिखा होगा क्योंकि कैमरामैन थोड़ा सा एक्सपीरियंस वाला नहीं है, माफ़ी चाहूँगा उसके लिए। और ये इस साइड से लगभग ये आपको दिख रहा होगा, ये पैंतालीस छः चौवालीस पैंतालीस इंच, ठीक है, चौवालीस पैंतालीस छियालीस, एल एन बी के ऊपर से चौवालीस पैंतालीस छियालीस इंच जो है गुजर रहे। और यहाँ पे मैंने इसको टच किया हुआ है, ये गोल गोल आपको होल का निशान दिख रहा होगा, ये कंपनी से आता है। और दोस्तों ये है हमारे भाई कैमरामैन, कैमरामैन भाई साहब छोटू, इन्होंने अभी तक रिकॉर्डिंग की थी। और ये बाकी आप देख लो, एल एन बी होल्डर पत्ती वगैरह किस हिसाब से मैंने लगाई हुई है। ये आगे पीछे भी हो जा हो जाता है और अप डाउन भी हो जाता है, ठीक है। बाकी दोस्तों अगर आपके पास ओरिजिनल स्टैंड नहीं है तो मैंने आपको फोकल पॉइंट की जो भी लंबाई चौड़ाई दूरी सब कुछ बता दी, आप भी सेम टू सेम देख के वैसे बना सकते हो। और इस छतरी को भी मैंने ऐसे ही किया था। और लगभग दो साल पहले मेरे पास खाली रिफ्लेक्टर था तो उसका भी मैंने कंप्लीट वीडियो बनाया हुआ है फोकल पॉइंट का। बाकी दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, मिलते हैं किसी और नए दिन किसी और नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।